हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी लाया हूं। यह प्रश्न बहुत समय से मेरे सामने आ रहा था, बहुत बार अपनी लोग इस तरह की क्वेरीज पूछ चुके हैं, बहुत सारे लोगों को इससे राहत मिलेगी, क्लैरिटी आएगी कि वास्तव में लॉ क्या कहता है। और दोस्तों इसके लिए मैं आपके सामने एक जजमेंट भी रखूंगा जो कि अभी हाल ही का जनवरी 2022 का Latest Judgement है। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। और आगे बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहूंगा कि आज जो लाइव की टाइमिंग है वो शाम को 6 बजे है। शाम को 6 बजे Kanooni Soch चैनल पर मैं लाइव आऊंगा, आप वहां पर आकर के अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। और इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Kanooni Soch चैनल का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप यूट्यूब पर Kanooni Soch को सर्च भी कर सकते हैं। आप इस चैनल पर जाके इसको Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें ताकि जैसे ये लाइव स्ट्रीमिंग स्टार्ट हो इसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए दोस्तों, मैं आपको पूरे मामले के बारे में बताता हूं, पूरा मामला क्या था। देखिए दोस्तों, यहां पर एक प्राथमिकी यानी कि एक FIR दर्ज हुई और उस FIR में एक व्यक्ति शामिल था जिसे आरोपी बनाया गया था। दिनांक 5 मार्च 2016 के एक आदेश से उस व्यक्ति को भगोड़ा घोषित कर दिया गया। अब उस व्यक्ति ने दोस्तों आर्टिकल 227 और 482 crpc के अंतर्गत अपने ऊपर चल रही सारी आपराधिक कार्रवाइयों को खत्म करने के लिए Special power of attorney के थ्रू एक याचिका दिल्ली हाईकोर्ट में दर्ज करी। दिल्ली उच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया कि तीसरे पक्ष को आपराधिक कार्रवाइयों में प्रतिनिधित्व करने के लिए नियुक्त नहीं किया जा सकता, जैसे कि power of attorney धारक। हाईकोर्ट ने कहा कि आपराधिक कार्रवाइयों में तीसरे पक्ष की उपस्थिति आपराधिक न्याय प्रणाली के उद्देश्य को विफल कर देगी। आपराधिक प्रक्रिया संहिता में अभियुक्त की व्यक्तिगत उपस्थिति अनिवार्य है। और दोस्तों ये कहते हुए हाईकोर्ट ने इस याचिका को खारिज कर दिया। दिल्ली हाईकोर्ट ने टीसी मथाई और अन्य बनाम जिला एवं सत्र न्यायाधीश 1999 में माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिए गए फैसले का हवाला दिया। कोर्ट के अनुसार power of attorney act की धारा 2 किसी कानून के एक विशिष्ट प्रावधान को ओवरराइड नहीं कर सकती है, जिसे पर्सनली किया जाना आवश्यक है। हालांकि नाबालिगों, विकलांग लोगों, पागल लोगों के लिए अन्य व्यक्तियों को नामित किया जाना इस नियम के अपवाद हैं। और दोस्तों कोर्ट का मानना यह था कि बिल्कुल सही है कि आपराधिक कार्रवाइयों में व्यक्तिगत उपस्थिति ही अनिवार्य है, क्योंकि इससे न्यायालय को आपराधिक मामलों में तीसरे पक्ष यानी कि जनहित याचिकाकर्ताओं के बोझ से दबने से रोकता है। यानी कुल मिला के बात यह है, अगर मैं आपको साधारण लैंग्वेज में समझाऊं, सिंपल और जनरल लैंग्वेज में बताऊं, तो यह है कि जो भी क्रिमिनल मामले होते हैं, Criminal Proceedings में जो व्यक्ति होता है, जो आरोपी होता है, उसको व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होना जरूरी है। कई लोग सोचते हैं कि हम अपने वकील को power of attorney दे देंगे, कई लोग सोचते हैं हम अपने किसी रिश्तेदार को power of attorney दे देंगे और वो मेरी तरफ से अपीयर हो जाएगा। ऐसा नहीं हो सकता, आपकी व्यक्तिगत उपस्थिति अनिवार्य होती है। कई सारे लोगों की ऐसी क्वेरी मेरे पास आ चुकी है पहले, जो कि कनाडा से बैठ के बात कर रहे हैं या फिर यूएस से बैठ के बात कर रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि हमारे ऊपर 498A हो चुका है, अब क्या हम अपने वकील साहब को एक power of attorney देके 498A में काम चला सकते हैं या अपने किसी रिश्तेदार को power of attorney देके काम चला सकते हैं? तो इसका आंसर है नहीं। और इस पर दिल्ली हाईकोर्ट का जो फैसला है, जिसमें दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा कि आपराधिक प्रक्रिया संहिता में अभियुक्त की व्यक्तिगत उपस्थिति अनिवार्य है, यह भी सपोर्ट करती है। कहने का मतलब आपका यदि कोई क्रिमिनल केस चल रहा है तो उसमें आपको खुद आना पड़ेगा, खुद व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होना पड़ेगा। यदि आप नहीं आते हैं सालों तक तो आपको भगोड़ा घोषित कर दिया जाएगा और आगे की कार्यवाही भी आप पर हो सकती है, जो कि आपके लिए बहुत ही मुश्किल पैदा कर देगी। तो दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है कि ऐसे सभी लोगों को जिनके मन में क्वेरी थी बिल्कुल क्लैरिटी आ गई होगी। और और आप लोगों की हेल्प के लिए जजमेंट का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप इस पूरे जजमेंट को पढ़ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.